हेलो दोस्तों, अगर आप भी परेशान हैं अपने सफ़ेद बालों से, कम उम्र में आपके बाल जल्दी सफ़ेद होने लगे हैं, आपके बालों की ग्रोथ बिल्कुल रुक गई है, आपके बालों में बिल्कुल चमक नहीं है, आपके बाल बहुत मुरझाए और डल नज़र आते हैं, तो उसका सॉल्यूशन आज मैं लेकर के आई हूँ एक ऐसी रेमेडी जिसमें आपको जो चीज़ें इस्तेमाल करनी मैंने बताई हैं वो इतनी ज़्यादा फ़ायदेमंद और कारगर हैं कि ये बालों के लिए रामबाण है। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं कि इस पैक को हमें कैसे तैयार करना है और कैसे इसे अप्लाई करना है। चलिए बढ़ते हैं आगे। इस पैक को बनाने के लिए आपको एक आयरन का बोल लेना है। सबसे पहले आपको इसमें ऐड करना है मिल्क यानी कि दूध। तो मैंने यहाँ पे एक छोटा बोल दूध ले रखा है, इसे आप ऐड कर दीजिए इस लोहे के बर्तन में। इसके बाद आपको इसमें ऐड करना है दो चम्मच ऐलोवेरा जेल। तो आपको यहाँ पे मार्केट का वाइट ट्रांसपेरेंट ऐलोवेरा ले सकते हैं या फिर कोई अनदर ब्रांड का भी ऐलोवेरा ले सकते हैं यहाँ पे। तो मैंने यहाँ पे काजमा ब्रांड का ऐलोवेरा जेल लिया है जो कि बहुत अच्छा है और मैं इसे यूज़ कर रही हूँ काफ़ी टाइम से। स्किन में लगाना हो या फिर हेयर में लगाना हो, दोनों के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। तो दो चम्मच आपको यहाँ पे ऐलोवेरा जेल ऐड करना है दूध के अंदर। सबसे पहले आपको दूध को और ऐलोवेरा जेल को अच्छे से मिक्स करना है, उसके बाद आपको पाउडर को ऐड करना है। यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर लिया है ऐलोवेरा प्लस दूध को, और अब आपको इसमें एक चम्मच आंवला पाउडर ऐड करना है और इसे भी अगेन से मिक्स कर लेना है। आंवला पाउडर में विटामिन सी और विटामिन ई की प्रचुर मात्रा होती है जो कि बालों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छे माने जाते हैं। सफ़ेद बाल जो होते हैं उनको ये नेचुरल प्राकृतिक रूप से काला बनाने में बहुत ही हेल्प करती है, साथ ही बालों को स्ट्रॉन्ग भी करती है। दूध में विटामिन सी एंड कैल्शियम की मात्रा होती है, इसमें जिंक पाया जाता है जो कि बालों को बहुत ज़्यादा हेल्दी करता है। ऐलोवेरा में vitamin E, vitamin D, vitamin C की प्रचुर मात्रा पाई जाती है जो कि आपके बालों को सॉफ्ट, सिल्की और शाइन करती है। ये आपके सफ़ेद बालों की समस्या को भी दूर करती है। अगर आपके बालों में एजिंग साइन की प्रॉब्लम हो रही है, यानी कि समय से पहले आपके बाल सफ़ेद हो रहे हैं, तो उसके लिए ऐलोवेरा रामबाण काम करती है। ये आपके स्कैल्प को स्ट्रॉन्ग भी बनाती है। तो ये तीनों ही चीज़ें बालों के लिए बेहद ही फायदेमंद मानी जाती हैं। एंड इसमें आपको आयरन भी भरपूर मिल रहा है, क्योंकि लोहे के बर्तन में जब आप बनाते हैं तो आपके बालों में आयरन भी मिलता है और आयरन आपके बालों के कलर को और ज़्यादा डार्क करती है और ज़्यादा काला करती है, जिसे कि हम नेचुरल ब्लैक कलर कहते हैं।
तो बस आपको इसे आधे घंटे रखना है और बिल्कुल ऐसे ही कंसिस्टेंसी होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा इसकी थिक नहीं चाहिए आपको कंसिस्टेंसी। आपको इसे अपने पूरे बालों में, स्कैल्प में, जड़ों में अच्छे से लगाना है और लगा करके दो घंटे तो कम से कम इसे ज़रूर रखें अपने बालों में। एंड इसके बाद नॉर्मल पानी से आपको हेयर वॉश कर लेना है। इवनिंग में आपको oiling करनी ही करनी है और नेक्स्ट मॉर्निंग Shampoo करना है। इस पैक को आपको हफ़्ते में एक बार इस्तेमाल करना है। आप कोई भी इसे इस्तेमाल कर सकता है, चाहे आप बच्चे हों या फिर आप बुज़ुर्ग हों। इस पैक को एक बार ज़रूर इस्तेमाल करें दोस्तों, आपके बालों में बहुत ही अच्छा बाउंस देखने को मिलेगा। बाल बहुत सॉफ्ट नज़र आएँगे। अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा ड्राई हैं या बहुत डल हैं, बहुत मुरझाए से रहते हैं, तो आपके बाल बिल्कुल एक बार में ऐसा लगेगा कि आप सीधे पार्लर से ही होके आ रहे हो। आपके बालों में इतनी ज़्यादा सॉफ्टनेस और चमक बढ़ जाएगी। तो आशा करती हूँ दोस्तों आज की रेमेडी, ये नुस्खा आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा एंड आगे भी शेयर ज़रूर करें। इसी तरीके की नेचुरल रेमेडीज़ को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें विद बेल आइकन के साथ, ताकि फ्यूचर की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों फिर से मिलते हैं एक अनदर नुस्खे के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिए।